ओम शांति। आज 1 मार्च 2024 है। आज का Slogan हमें याद दिला रहा है हमारे लक्ष्य को, हमारे मंजिल को, ब्रह्मा बाप समान संपन्न और संपूर्ण बनना। तो आइए सुनते हैं आज का Slogan. ब्रह्मा बाप समान बनना अर्थात संपूर्णता की मंजिल पर पहुंचना। ब्रह्मा बाबा ही हम सब बच्चों के समक्ष एक सैंपल और एग्जाम्पल है, क्योंकि बाबा ने अपने साकार शरीर में रहते हुए, अपने जीवन में रहते हुए संपूर्णता क्या होती है, संपूर्ण स्थिति को कैसे प्राप्त किया जाता है, उसे हमारे समक्ष करके दिखाया, जी के दिखाया। और हम सभी ब्राह्मण बच्चों का भी यही लक्ष्य है, यही मंजिल है कि हम भी ब्रह्मा बाप समान संपूर्ण और संपन्न स्थिति को प्राप्त करना है। उसके लिए भी बाबा ने बहुत अति सहज उपाय और युक्ति बताई है कि हमें कुछ नहीं करना है, ना कुछ ज़्यादा सोचना है, ना कुछ ज़्यादा चिंतन में अपने को लाना है, ना चिंता करनी है। बस हमें ब्रह्मा बाबा को फॉलो करते जाना है और ब्रह्मा बाप समान बनते जाना है। क्योंकि जैसे ब्रह्मा बाबा ने संपन्नता को प्राप्त की, संपूर्णता को प्राप्त की, अगर हम भी ब्रह्मा बाबा को फॉलो करते रहे, बाप समान बनते रहे, तो हम भी एक दिन अवश्य ही संपन्न स्वरूप और संपूर्ण स्वरूप को प्राप्त होंगे। यही हमारी मंजिल है। तो ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए बाबा को फॉलो करना होगा। तो बाबा को फॉलो करना अर्थात बाबा ने यही कहा है कि जैसा ब्रह्मा बाबा का संकल्प है वैसा ही संकल्प मेरा हो। जैसे ब्रह्मा बाबा के वाणी है, वचन है, वैसे ही वचन हो। जैसे ब्रह्मा बाबा के कर्तव्य है, कार्य है, एक्शन है, वैसे ही हो। तभी हम ब्रह्मा बाप समान बन सकेंगे। अगर ज़रा भी अंतर आता है, यदि मेरे संकल्प बाबा के समान नहीं है, तो उस संकल्प को हमें आगे रचना नहीं है। जिस तरह से छोटा सा बच्चा अपने माता पिता को देख देख करके फॉलो करते हैं और उसी के समान बोलने, चलने, फिरने लगते हैं, उसी समान हम भी एक छोटे बालक, ब्रह्मा बाप के बालक समझ करके ब्रह्मा बाप को फॉलो करते रहें, उसी को देखते रहे, तभी हम अपने मंजिल संपूर्ण स्वरूप को, संपन्न स्थिति को प्राप्त कर सकेंगे। ओम शांति।